हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो आवर चैनल आपके चनल ब्लोक्स होप सो कि आप सारे के सारे ठीक होंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेस्पी तो आज हम बनाएंगे हेल्दी और टेश्टी सी रेस्पी तो इसके लिए में चाहिएंगे फूल मखाना जो अमारे लिए काफी एल्दी है हमारे वजन को भी कंट्रोल में रखता है और प्रोटीन और फाइबर इसमें फट्बूल मातरा में होता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने एक कट्वरी फूल मखाना लिया है इसको हमने प्राई पैन पर ड्राय रोस्ट कर लेना है गैस को मीडि प्राइब कर लेंगे जो नमी हो वह दूर हो जाएगी तो यह दो से तीन मिंट में हमारे मखाने अच्छे से ड्राय रोस्ट हो जाएंगे तो देखे एक तोड़के देख लेते हैं अब इसमें थोड़ी से नमी है थोड़ाइशा और रोस्ट कर लेंगे एक तो एक से दो मिंट के लिए देखे मखाना हमारा अच्छे से रोस्ट हो चुका है अब ग्रैस की फिल्म को कर देंगे बंद और थोड़ा सा एक से दो मून अमने डाल देना है घी पैन को दुबारा से रखे उसमें से मखान निकाल लेंगे उसमें डाल देंगे एक चम्मत चीला थोड़ी डाल देंगे थोड़ी डाज लेंगे लाल मिर्स बाउडर थोड़ा सा डाल देंगे चाट मसाला और जीरे को तड़कने देंगे ताकि यह मसाले अच्छे से घुल जाब इसमें डाल देंगे मखाने और इनको अच्छे से मिक्स कर लेना जो भी हमारे मसाले हैं वो मखाने पर अच्छे से लिपट जाएं तो देखिए इस तरह से हमने इसको मिला लेना है देखिए मसाली हमारे माकानों के अच्छे से लिपट गए हैं अब ग्रैस की फिलेम को अमने बंद करते ना है अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक थोड़ा सा अमचूर पाउडर और इसको मिक्स कर लेंगे अब इसमें एक टोमाटर डाल देना बार इक कटा हुआ एक प्यास डाल देनी है अगर इसमें आप और कोई वेजटेबल डाना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हैं जैसे कैप्सिकम बग्यारा तो देखिए हमारा मखाना चाट बनकर हो चुका है तयार इसको निम्बू के साथ सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगए प्लिस वीडियो को लाइक शेल कमेंट करें चैनल पने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये रैस पिगर पर ज सब्सक्राइब कर दो लुट मेंट लगए कर दो